नमस्कार दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बहुत ही उपयोगी जानकारी। है दोस्तों, आप Unacademy इंडिया के लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म पर घर बैठे इंडिया के टॉप educator के माध्यम से आप यूपी स्टेट के सभी एग्जाम की तैयारी UP triple S C, UPPSC, UPSI pre mains एक ही फीस में यहाँ पर तैयारी कर सकते हैं। साथ साथ यहाँ पर बिल्कुल फ्री वाली क्लासेस भी हैं। पहले आप फ्री वाली क्लासेस का एक्सपीरियंस लीजिए, आपको लगता है कि हमारे लिए उपयोगी है तो आप पेड क्लासेस भी ले सकते हैं, जहाँ पर ये रेफरल कोड है DEEPAKLIVE, जिसका एंटर करने पर आपको टेन परसेंट का discount मिलेगा। ज़्यादा जानकारी के लिए वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें, वहाँ पर मेरी प्रोफाइल का लिंक है, जहाँ पर मेरी फ्री वाली क्लासेस भी हैं, क्लासेस जरूर देखिए। चलिए आज की वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों डेली हिंदी के मॉक टेस्ट में आज हम फिर से 30 महत्वपूर्ण प्रश्नों पर हम यहाँ पर प्रैक्टिस करेंगे और ऐसे प्रश्न जो आपके एग्जाम में आते ही आते हैं, जिनको पढ़ना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो चलिए आज के टेस्ट को स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न देखिए, इनमें से आपसे पूछा जा रहा है, इनमें से ओ का उच्चारण स्थल कौन सा है? ठीक है, ओ, ओ का उच्चारण स्थल कहाँ से होगा दोस्तों? तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर डी होगा, कंठ ओष्ठ। ठीक है, कंठोष्ठ उच्चारण स्थल से है। दूसरे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। दूसरा प्रश्न देखिए, तालव्य व्यंजन क्या है? तो दोस्तों कंठ, तालु, मूर्धा, दंत, ओष्ठ जो स्पर्श व्यंजन होते हैं, यहाँ से आपके हमेशा प्रश्न बनते हैं। और जितने भी देखिए यहाँ पर जो भी चवर्ग होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? तालव्य व्यंजन कहा जाता है। च, छ, ज, झ। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न दोस्तों आप सभी के सामने, निम्नलिखित में से अंतस्थ व्यंजन कौन सा है? तो दोस्तों अंतस्थ व्यंजन क्या होते हैं? अंतस्थ ऐसे व्यंजन जिनका आपका उच्चारण स्वर व व्यंजनों के मध्य में होता है, स्वर और व्यंजन के बीच में जिनका उच्चारण होता है उन्हें कहा जाता है अंतस्थ व्यंजन। और यहाँ पर जो आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। और अंतस्थ व्यंजन चार प्रकार के होते हैं, य, र, ल, व। कौन कौन से होते हैं? य तो लिखा हुआ है आपका, र आपका ल हो गया और आपका व, ये ध्यान रखेंगे, य, र, ल, व, ये चार प्रकार के अंतस्थ व्यंजन होते हैं। एग्जाम में हमेशा प्रायः पूछे जाते हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। भारतीय संविधान में हिंदी भाषा को मान्यता कब प्रदान की गई? तो दोस्तों यहाँ से हमेशा पक्के प्रश्न आते हैं। चौथा प्रश्न है, देखिए भारतीय संविधान में हिंदी भाषा को जो मान्यता प्रदान की गई थी वह थी चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को, और चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। और इसको दर्जा दिया गया है संविधान में राजभाषा का। ठीक है, राजकाज की भाषा, राष्ट्रभाषा नहीं है। और साथ ही साथ यहाँ पर तीन सौ तिरालीस एक अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस एक के तहत संवैधानिक दर्जा यहाँ पर प्राप्त किया गया। तो इससे संबंधित प्रश्न आपके बनते हैं। अगले प्रश्न को बढ़ते हैं, तत्सम तद्भव को देख लेते हैं, रुख करते हैं। अमी का तत्सम रूप है अमी। तो दोस्तों अमी का तत्सम रूप अगर दोस्तों यहाँ पर देखा जाए तो ये क्या है आपका, यहाँ पर अमृत है। ठीक है, तो ऐसे ही बहुमूल्य प्रश्नों की प्रैक्टिस आपको डेली यहाँ पर कराई जाती है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन जरूर दबाइएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलती रहे। निम्न में से महाप्राण वर्ण है। चलिए भाई यहाँ पर देखिए महाप्राण, बहुत बार मैं आपको बता चुका हूँ, हिंदी तो वही चीज़ें हैं, लिमिटेड ही देखिए इसका सिलेबस है, बार बार वही क्वेश्चन आपसे रिपीटेड होंगे हर एग्जाम में, जिस एग्जाम में अपीयर होंगे। महाप्राण, प्राण का मतलब होता है आपके मुख से निकलने वाली वायु। तो जिन व्यंजनों के उच्चारण में आपसे ज़्यादा वायु निकले उसे महा कहा जाता है, कम वायु निकले उसे अल्पप्राण कहा जाता है।
तो देखिए यहाँ पर अगर हम महाप्राण देखें तो इसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपका क्या है, महाप्राण क्या है, थ। थ अगर आप उच्चारण करेंगे तो ज़्यादा वायु निकलेगी, जबकि क व च यहाँ पर कर रहे हैं तो यहाँ पर कम वायु निकल रही है, ठीक है। और हर वर्ग का देखिए जो महाप्राण व्यंजन होता है दोस्तों, हर वर्ग का दूसरा और चौथा ध्यान रखेंगे, यहाँ से इसके नंबरिंग से पूछ लिया जाता है, हर वर्ग का दूसरा चौथा महाप्राण होता है। और एक तीन पाँच क्या होता है आपका, एक हो गया तीन और पाँच, ये मतलब आपके अगर आप क वर्ग देखोगे तो क ख ग घ, ठीक है, ग, तो इस प्रकार से जो वर्ग होते हैं तो उसमें पहला तीसरा और पांचवा क्या होता है, अल्प होता है, दूसरा चौथा वर्ण क्या होता है आपका महाप्राण होता है, ये इसकी परिभाषा है। अगले प्रश्न को बढ़ते हैं। चलिए अघोष वर्ण कौन सा है, तो देखिए अभी हमने प्राण को समझा, घोष यहाँ पर क्या होता है, घोष मतलब ऐसे स्वर दोस्तों, अघोष सघोष, अघोष मतलब जिसका उच्चारण करने से स्वर तंत्रियों में नाद नहीं होता है, ठीक है। सघोष मतलब जिसमें स्वर तंत्रियों में नाद होता है आपका, ठीक है, यानी झनक आप कह सकते हैं, झंकार है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं अघोष वर्ण कौन सा है, स। स अगर आप बोलेंगे तो ये नॉर्मल हो रहा है, जबकि ब ज ह का अगर आप उच्चारण कर रहे हैं तो यहाँ पर आपके देखिए स्वर तंत्रियों में नाद हो रहा है, ठीक है। और यहाँ पर भी देखिए अघोष वर्ण और घोष का जो कॉन्सेप्ट क्या है, हर वर्ग का पहला और दूसरा क्या होगा भाई, हर वर्ग का पहला और दूसरा क्या होता है, ये अघोष होता है। और तीसरा चौथा पांचवा वर्ण क्या होता है दोस्तों, सघोष होता है। यहाँ पर ध्यान रखेंगे, इसके फॉर्मूले से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। इनमें से कौन सा वर्ण स्पर्श व्यंजन नहीं है, तो दोस्तों स्पर्श व्यंजन, स्पर्श व्यंजन जो आपके 25 स्पर्श व्यंजन होते हैं, जिसमें कवर्ग हो गया, चवर्ग हो गया, ठीक है। तो यहाँ से आपके कवर, चवर, टवर, तवर, पवर, ये जो है आपके स्पर्श व्यंजन कहलाते हैं, और जिनका उच्चारण करते समय हवा फेफड़ों से निकलते हुए मुंह के किसी स्थान विशेष जैसे कंठ, तालु, मूर्धा, दंत, ओष्ठ, यहाँ से होकर स्पर्श करते हुए निकलते हैं, उन्हें स्पर्श व्यंजन कहते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो आपका यहाँ पर ऑप्शन नंबर क्या है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका डी, ये क्या है, स्पर्श व्यंजन नहीं है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों देखिए स स स ह, ठीक है, ये सभी स हैं और यह कौन से व्यंजन कहलाते हैं। तो दोस्तों देखिए इन चारों को कहा जाता है ऊष्म संघर्षी व्यंजन, ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट होगा, जिसको ऊष्म व्यंजन भी कहा जाता है। और ऐसे व्यंजन जिनका उच्चारण करते समय आपके क्या होता है, यहाँ पर रगड़ या घर्षण होता है, गर्मी पैदा होती है, इसे कहा जाता है ऊष्म संघर्षी व्यंजन। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी करेक्ट है। बार बार ये सभी प्रश्न आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आप लोग बिल्कुल यहाँ पर डेली प्रैक्टिस करिए। चलिए पर्वत की तलहटी को अगर हम एक शब्द में कहें दोस्तों, पर्वत की तलहटी एक शब्द में कहा जाए तो यहाँ पर क्या होगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी सही होगा, उपत्यका, ठीक है, ध्यान रखेंगे उपत्यका बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगले प्रश्न को बढ़ते हैं, जिसके बराबर कोई ना हो। तो जिसके बराबर कोई ना हो दोस्तों, अगर हम यहाँ पर देखें दिए गए ऑप्शन के अनुसार जो यहाँ पर आंसर सही होगा ये आपका अनुपम, ठीक है, अनुपम होगा। चलिए बारहवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रत्युन्नति का मतलब यहाँ पर क्या कहें, अगर हमें देखें प्रत्युन्नति, तो दोस्तों प्रत्युन्नति क्या होता है, जो तत्काल ठीक है, जो तत्काल सोचकर उत्तर दे दे, ठीक है, तत्काल उत्तर दे दे, यहाँ पर क्या होगा, उसको प्रत्युन्नमति इसके बोला जाता है। जो इंद्र पर विजय प्राप्त कर चुका हो, चलिए प्रश्न को ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है जो इंद्र पर विजय प्राप्त कर चुका हो, ठीक है। तो दोस्तों जो इंद्र पर विजय प्राप्त करता है, कर चुका होता है, उसके लिए इंद्रजीत शब्द एक कह सकते हैं यहाँ पर प्रयोग करेंगे। और जिसने इंद्रियों पर विजय प्राप्त कर लिया उसे जितेंद्रिय बोला जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर कंफ्यूजन काफ़ी छात्रों को हो जाता है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न देखिए, कन्नड़ का संबंध किस भाषा परिवार से है दोस्तों? कन्नड़ का संबंध, तो दोस्तों यहाँ भाषा परिवार से भी आपके प्रश्न बनेंगे, ध्यान रखिएगा, सभी की प्रैक्टिस हम कराते रहेंगे। और ये द्रविड़ भाषा से है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट है। और कितने आपने सही किए नीचे कमेंट जरूर करिएगा। और पूरी पूरी प्लेलिस्ट क्रिएट है हिंदी की, बाकी की वीडियोस भी आप लोग ज़रूर देखिएगा, बहुत ही यूज़फुल है और मैक्सिमम आप एग्जाम में स्कोर करके आएंगे, गारंटी है। षटपद का पर्यायवाची शब्द है षटपद। तो दोस्तों षटपद का अगर हम इसमें से देखें जो पर्यायवाची है ये आपका भ्रमर है, यानी कि भौरा, जिसको अली भी कहा जाता है, मिलिंद, मधुप, ठीक है, इस प्रकार से यहाँ से इसके पर्यायवाची होते हैं और पर्यायवाची से भी महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं। चंद्रमा का पर्यायवाची नहीं है, दिए गए ऑप्शन में बताइए चंद्रमा का पर्यायवाची कौन सा नहीं है। मयंक, इंदु, सुधांशु, सरोज। सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी सरोज, जो कि कमल होता है यहाँ पर, और यहाँ पर मयंक, इंदु, सुधांशु ये सभी सही जवाब हैं। धड़ाक में प्रत्यय बताइए। तो दोस्तों प्रत्यय जो शब्द के बाद में लगते हैं, उपसर्ग सबसे शब्द के पहले लगते हैं, यहाँ से प्रश्न आते हैं, एक से दो प्रश्न पक्के आते हैं। धड़ाक अगर दोस्तों देखिए तो धड़ और यहाँ पर जो लग रहा है ये आपका आक लग रहा है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या हो जाएगा, बी करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर देखते हैं। मूल अकर्मक धातुओं के साथ प्रत्यय जोड़कर, ठीक है, जो मूल अकर्मक धातुएं होती हैं प्रत्यय जोड़कर बनाई गई क्रिया धातुएं क्या कहलाती हैं दोस्तों? तो ऐसी धातुओं को कहा जाता है साधित सकर्मक धातु। क्या कहेंगे? साधित सकर्मक धातु कहेंगे, ठीक है। और धातु का कॉन्सेप्ट भी हम आपको बताते हैं, बता देंगे आगे चल के वीडियोज़ आप लोग को मिल जाएगी, आप लोग रेगुलर यहाँ पर वॉच करते रहिए। अभ्यागत शब्द में उपसर्ग है, अभ्यागत। तो दोस्तों अभ्यागत में अगर हम उपसर्ग देखें तो यहाँ पर जो आपका लग रहा है अभी, क्या लग रहा है भाई? अभी लग रहा है, अभ्य मत करिएगा, यहाँ पर अभी है, ठीक है। यशोदा में प्रयुक्त संधि का नाम है। तो दोस्तों यशोदा अगर हम यहाँ पर देखें तो संधियों से भी देखते हैं, संधियाँ तीन प्रकार की होती हैं, ठीक है। आपकी कह सकते हैं कि स्वर संधि हो गई, व्यंजन संधि हो गई, विसर्ग संधि हो गई, ठीक है। मेनली तीन प्रकार की होती है। उसके बाद स्वर संधि की भी कई कैटेगरी, गुण, यण, अयादि, ठीक है, वृद्धि। तो यहाँ पर यशोदा में देखिए दोस्तों आपका जो कार्य कर रहा है विसर्ग संधि कार्य कर रहा है, ध्यान रखेंगे। और यहाँ पर इसकी संधि विच्छेद अगर हम करेंगे दोस्तों तो ये आपका बन जाएगा यश धन दा, ठीक है, ये बनता है, ध्यान रखेंगे, यस धन दा होता है, विसर्ग लगता है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर देखते हैं, तिरस्कार में बताइए संधि विच्छेद अगर आप करेंगे तो तिरस्कार की संधि विच्छेद क्या होगे? सही जवाब देखिए यहाँ पर क्या है, तिरह धनकार और विसर्ग संधि यहाँ पर कार्य कर रही है दोस्तों, यहाँ पर तिरह धनकार हो जाएगा सही जवाब। इसी प्रकार से अगर आपको पुरस्कार मिल जाए, नमस्कार मिल जाए, पुरह धनकार, नमः धनकार, इस प्रकार से इसका ये सही जवाब होगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट होगा। मनोयोग संधि विच्छेद बताइए भाई, मनोयोग बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है ये सभी। तो दोस्तों मनोयोग की भी संधि विच्छेद अगर हम यहाँ पर देखें तो मनः धन योग, ये भी आपका एक विसर्ग संधि का यहाँ पर कार्य कर रहा है, मनः धन योग। अगला प्रश्न है, सितर्तु का संधि विच्छेद कौन सा है दोस्तों? सितर्तु, देखिए सितर्तु का अगर हम यहाँ पर संधि विच्छेद देखें फ्रेंड्स तो यहाँ पर शीत धन ऋतु हो जाएगा और यहाँ पर आपका गुण संधि कार्य कर रही है जहाँ पर आ, री का अर हो जाता है, तो सितर्तु यहाँ पर सही हो जाएगा। चलिए मुहावरों की ओर रुख करते हैं। शैतान की आंत, इस मुहावरे का अर्थ बताइए, उपयुक्त अर्थ क्या होगा शैतान की आंत? और ज़बरदस्त ये सभी प्रश्न पूछे जाते हैं हमेशा एग्जाम में। तो दोस्तों शैतान की आंत का मतलब होता है मुहावरे का अर्थ बहुत लंबी वस्तु। ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। आठ कनौजिया नौ चूल्हे, ये एक लोकोक्ति है, उसका अर्थ आप लोग को बताना है। आठ कनौजिया नौ चूल्हे लोकोक्ति का अर्थ क्या होगा? तो इसका दोस्तों सही जवाब है आपका अलगाव की स्थिति। ध्यान रखेंगे अलगाव की स्थिति। बहुत सारे नए क्वेश्चन आप लोग यहाँ मिल रहे हैं और जो भी क्वेश्चन पॉसिबल आपके हिंदी में बनते हैं उसी प्रकार के प्रश्नों की आपको प्रैक्टिस कराई जाती है, ताकि जब आप एग्जाम में जाएँ तो जिस प्रकार के आपके प्रश्नों में पढ़ा है और उसी नेचर के आपके एग्जाम में प्रश्न मिलते हैं तो वो आपके लिए फ़ायदेमंद होते हैं। पौ बारह होना, चलिए भाई यहाँ पर बताइए पौ बारह होना। तो दोस्तों इसका जो सही जवाब है लाभ ही लाभ होना। पौ बारह मुहावरे का मतलब होता है लाभ ही लाभ होना। जुगुप्सा किस रस का स्थायी भाव है? तो दोस्तों रसों के प्रकार से भी प्रश्न बनेंगे, स्थायी भाव से भी। जुगुप्सा देखिए जो स्थायी भाव है दोस्तों ये क्या होता है आपका विभत्स रस होता है, ठीक है, विभत्स रस का स्थायी भाव जुगुप्सा है। अगले प्रश्न को बढ़ते हैं, विस्मय स्थायी भाव किस रस में होता है? विस्मय स्थायी भाव किस रस में पाया जाएगा? तो दोस्तों विस्मय होता है आपका अद्भुत, ठीक है, अद्भुत होता है, जबकि शांत का आप निर्वेद जानते विभत्स जुगुप्सा हो गया, हास का हास यहाँ पर रहता है, तो यहाँ पर आपका अद्भुत हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं क्या है भाई, छंद से संबंधित गणों की सही संख्या। तो दोस्तों छंद से संबंधित जो गणों की सही संख्या है, आपने सूत्र पढ़ा होगा, यमाता राज भान सलगा यगड़ मगड़ तगड़ रगड़ जगड़ बगड़ नगड़ सगड़ जगड़, ठीक है। तो ये कुल आपके आठ प्रकार के होते हैं, ठीक है। और जो भी तीन वर्णों का एक गण होता है आपको पता है, आपने पढ़ा होगा। तो यहाँ पर इस प्रकार से प्रश्नों की प्रैक्टिस आप करिए। उपमेय पर उपमान का अभेद आरोप होने पर होता है। तो दोस्तों उपमेय का उपमान पर जब अभेद आरोप हो जाता है वहाँ पर क्या कहा जाता है, रूपक अलंकार होता है। तो यहाँ पर रूप का अलंकार यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आज का हिंदी का कह सकते हैं।
कि आपका एक और ज़बरदस्त मॉक टेस्ट और उपमा अलंकार जहाँ पर उपमा की जाती हो, श्लेष मतलब चिपकना, ठीक है, एक ही सबसे कई बार चिपके हों। और उत्प्रेक्षा का अगर देखेंगे तो जहाँ उपमेय में उपमान की संभावना या कल्पना व्यक्त की जाती है वहाँ पर उत्प्रेक्षा होता है। तो इस प्रकार से यहाँ पर ये रूपक अलंकार से हो जाएगा। तो ये था आज का हिंदी का डेली का मॉक टेस्ट। और डेली आपको यहाँ पर मॉक टेस्ट प्रोवाइड करा जा रहा है और जीके की भी मॉक टेस्ट आप, आप लोग को डेली मिलेगी। कल से मैं प्रोवाइड करूँगा, अभी हिंदी आपको मिल रही है। तो आने वाले समय में आ, आ, कल से और बात करते हैं, अदर वीडियोस भी आप लोग को मिलती रहेंगे। तो अभी के लिए इतना ही, thank you.